Hello students, myself Kishore Shekhawat, team physics CLC Sikar. आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं PHYSICS ECHO06, जिसमें रे ऑप्टिक्स और wave optics, electronics topic cover किए जा रहे हैं। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इंपॉर्टेंट सेक्शन है, एग्जाम के क्वेश्चन आपके यहाँ से लगातार आ रहे हैं। तो आइए हम सॉल्व करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि if we want image of an object on a screen at a distance of d। Question कह रहा है कि हम एक बिंब यानी एक ऑब्जेक्ट है जो रियल है और उसका हम कोई इमेज पर्दे पे प्राप्त करना चाहते हैं, यानी उसका हमको इमेज स्क्रीन पे ऑब्टेन करना है। अगर इमेज को आप स्क्रीन पे ऑब्टेन करना चाहते हैं, इसका मतलब इमेज कैसी है, रियल है। तो रियल ऑब्जेक्ट से रियल इमेज आपको बनाना है और वो कौन बना सकता है, कॉन्वेक्स लेंस। लेंस के बारे में पूछा तो कॉन्वेक्स लेंस लिखा नहीं है, फिर भी आप उसको यहां से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। पहली बात ये। अब ये कह रहा है कि जो बिंब से डी दूरी बनता इमेज जहां है उसकी डिस्टेंस कहां से, ऑब्जेक्ट से कैपिटल डी दे रखा हम लोगों को। तो ऐसे में जो लेंस अपने को रिक्वायर्ड है उसकी एफ कितनी है, फोकस लेंथ कितनी है। तो देखो, जैसे कि अपन जानते हैं कि मान लो अपने पास ये कोई एक कॉन्वेक्स लेंस है जिसकी फोकस लेंथ कितनी है साहब, एफ, और ये मान लीजिए इसका एफ और ये इसका टू एफ पोजीशन, ये इसका एफ और ये इसका हो गया टू एफ पोजीशन। हम जानते हैं कि अगर किसी ऑब्जेक्ट को टू एफ पे रखा जाए तो ठीक इसकी टू एफ ही लोकेशन पर रियल इन्वर्टेड वास्तविक और उल्टा उसी साइज का इमेज बन जाता है। तो ऐसे कंडीशन में देखो इसका जो अपन रियल इमेज बनाते हैं तो कम से कम डिस्टेंस जो डी हम लोग ले रहे हैं वो डी है कितना, डी इज इक्वल टू है फोर एफ कम से कम। या आप इसकी जो रेंज में जाते हैं तो कैपिटल डी का वैल्यू कितना, फोर एफ के बराबर या उससे बड़ा होना चाहिए। अगर ये कंडीशन है तो इसमें फोकस जो लेंथ है उसके बारे में अपन क्या स्टेटमेंट कह सकते हैं, तो four F should be less than और इक्वल टू कैपिटल डी। और इससे अपन फाइंड करते हैं एफ की वैल्यू, तो आप देख सकते हैं कि ये है डी बाई फोर के इक्वल या उससे कम, फोर डी बाई फोर के बराबर या उससे छोटी होनी चाहिए। तो मस्ट बी लेस देन और इक्वल टू डी बाई फोर, इसका मतलब रहा इसका आंसर कौन सा आपका हो जाएगा, थर्ड। पुनः कह दूं, रियल से रियल आपको इमेज बनानी है तो लेंस कौन सा होगा, कॉन्वेक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला है कि a parallel beam light is going back parallel to S on in the diagram.
With help of concave mirror of focal length 12 centimeter placed at a distance of 50 centimeter from the lens, what is the focal length of the lens? Question क्या है साहब? ये कोई एक लेंस है जिसकी एफ फोकस लेंथ है, मालूम नहीं है। इससे 50 सेंटीमीटर पे 50 पे आपने एफ इक्वल टू 12 सेंटीमीटर का रखा हुआ है कॉनकेव मिरर, और आपको ये भी इसमें रिक्वायरमेंट है कि जो रेज आ रही हैं ठीक वैसे उसी पथ को फॉलो करते हुए आ जाएं, तो वो तभी पॉसिबल है ना जब ये रेज आ रही है उसका इस पे इंसिडेंट हो और उसी पथ को फॉलो करे, जैसे इसका इंसिडेंस का पाथ है वैसा ही क्या हो, रिफ्लेक्शन का हो। वो तभी पॉसिबल है जब ये डिस्टेंस कितनी हो, ये पॉइंट क्या हो, इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर हो, और सेंटर ऑफ कर्वेचर के लिए डिस्टेंस कितनी होनी चाहिए, आर के इक्वल, are यानी टू एफ, टू एफ यानी कितना, ट्वेल्व इंटू टू कितना, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। अगर डिस्टेंस ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर है तो अब बताइए लेंस से इसकी डिस्टेंस कितनी रही, पचास, fifty minus twenty four, fifty minus twenty four that is twenty six. Okay, तो बहुत ही शानदार क्वेश्चन। नेक्स्ट पे चलते हैं। अब है दो लेंस रखे हम लोगों ने, फोकस दूरी एफ और two F. The convex lenses of focal length F and two F, दो फोकस लेंथ, दो हमारे पास लेंस है, इसकी फोकस लेंथ कितनी एफ है, इसकी कितनी है टू एफ, और इनको ऐसे अरेंज कर रखा है, और एक पैरेलल बीम है उसको अपन ने इंसिडेंट कर दिया, तो पैरेलल कैसा बिहेव करे, बिहेव करेगी, वो इस फोकस पॉइंट फोकस होगी और फिर पैरेलल चलेगी यूं। भाई आपने अब क्वेश्चन ये कह रहा है कि एक सेंटीमीटर व्यास का समांतर पुंज पहले लेंस पर टकराता है तो दूसरे लेंस से वह पुंज किस प्रकार निकल, निकलता है। A beam of parallel light of diameter one centimetre is incident, एक सेंटीमीटर डायमीटर का, मान लो ऐसा है कि लेंस ये फर्स्ट है और इस पे हमने एक जो बीम डाल रखी है ना, वो बीम उसकी डायमीटर डी वो इस पे इंसिडेंट हो रही है और ये फोकस पॉइंट पे फोकस होगा, और फिर तो दूसरा लेंस है उस पे इंसिडेंट होगा, पर उसकी डिस्टेंस अलग है, ये डिस्टेंस एफ है इसकी और ये डिस्टेंस कितनी यहां से यहां तक की टू एफ है, और ये लेंस मान लीजिए इस तरह से आपने रखा हुआ है। जैसे इसे वापस ये रिफ्लेक्ट होगा तो फिर क्या हो जाएगा, पैरेलल। पर ऐसे में ये जो इसका डायमीटर है ये डी डैश और ये डायमीटर कितना डी डैश, ये तो अलग आएगा। अब दोनों में एंगल तो सेम ही है, एंगल सेम है तो अपन जानते हैं एंगल होता है क्या, आर्क बाय रेडियस कर दूं और इसको रफली रेडियस मान ले अपन बहुत छोटे एंगल के होने पर, तो ऐसा कहा जा सकता है ना कि आर्क बाय रेडियस है ना D by F is equal to, इसको अपन मानते डी डैश अपॉन कितना टू एफ, एफ से एफ कैंसिल, डी डैश कितना टू डी, डी से डी डैश कितना हुआ टू डी, डी कितना हमारे पास था एक सेंटीमीटर, इसका मतलब दो सेंटीमीटर डायमीटर का एक पैरेलल बीम निकल जाएगा। तो इसका राइट आंसर कौन सा है, parallel of diameter, parallel beam of diameter two centimetre. ठीक है जी, तो नेक्स्ट ये है लॉन्ग साइटेड, जो दूरदृष्टि दोष होता है, दूरदृष्टि दोष। The least distance of distant vision for a long sighted person, यानी एक ये लॉन्ग साइटेड पर्सन है जिसको अपन कहते हैं हिंदी में दूरदृष्टि दोष। इसमें जो दोष है वही दिखता है, जो दोष है वही दिखता है, या जो दोष है वही दिखता है, उल्टा भी कह सकते हैं, जो दिखता है वही दोष है। इस तरह का अपन यहाँ पे यूज करते हैं शब्द। तो यहाँ क्या है कि जो डिफेक्ट आप देख पा रहे हैं वो कौन सा है, लॉन्ग साइटेडनेस। इसका मतलब उसको दूर का सांप दिखता है पर पास का सांप नहीं दिखता। तो देखना चाहता कहाँ का है, पास का। फिर भी यहाँ सब कुछ मेंशन कर रखा है। तो उसने कहा कि सांप देखने की जो उसकी न्यूनतम दूरी है वो कितने एक्स मीटर है, और एक्स बाई टू डिस्टेंस पे एक अखबार को पढ़ना चाहता है। तो ये है साहब कि इसमें जो लेंस है उसकी पावर दे रखी है एक्स डी, तो एक्स का वैल्यू कितना है। तो इसमें जो है क्या एक्चुअली कि इसमें जैसे यू और वी, यू क्या होता है, यू चाहता है तो वी सकता है, वी सकता है, ये दो टर्म अपन यहां यूज करते हैं। If you can, you चाहता है, चाहता मतलब you wants, जहां भी वो चाहता है वी और we can, जिस भी डिस्टेंस के साथ कैन लिखा हुआ हो, जिसके साथ आप लिखो वांट्स, तो इसमें एक्चुअली होता है क्या है कि जहां तक आप इमेज देखना चाहते हैं तो लेंस क्या कर दे, लेंस जहां तक आपका फार पॉइंट है, जहां तक आपका नियर पॉइंट है, वहां अगर इमेज बना दे तो वहां तो अपन देख सकते हैं, वहां तो अपन देख सकते हैं ना। तो इसमें ये लेंस क्या करने वाले होते हैं, लेंस का काम इतना सा होता है कि आपकी आई के डिफेक्ट होने के बाद जहां तक आप देख सकते हैं, आपकी आंख जो डिफेक्टिव है जहां तक देख सकती है वहां अगर इमेज बना दे तो आप उसको देख सकते हैं। तो आप जहां तक देखना चाहते हैं वहां रखी ऑब्जेक्ट की इमेज अगर लेंस कहां बना दे, जहां तक आप देख सकते हैं, तो फिर भले भले बोलो। तो यहां यू चाहता है और वी सकता है, तो अपन लेंस का एक सूत्र है उसको यूज करते हुए एफ निकाल लेंगे, पावर निकाल लेंगे। तो ये कहना चाह रहा देखो कि न्यूनतम दूरी कितनी एक्स मीटर है, यानी यहां तो देख सकता है, तो ये तो है एक्स मीटर। वो चाहता कहां तक है, ये x by two metre distance पे वो देखना चाहता है, और पावर हमारे पास कितनी है, पी इज इक्वल टू है एक्स डी, एक्स डायोप्टर, तो एक्स आ गया। अब जो सूत्र अपन लोग यूज करते हैं लेंस फॉर्मूला, तो पावर इसकी अपन लिखिए पावर के फॉर्म में पी इक्वल टू कितना होता है, one upon F is equal to one Y V minus one upon U, ये लेंस फॉर्मूला है, वैल्यू पुट कर दें। अब जो भी यहाँ डिस्टेंस होती है, जैसे अपन ये आई हमारे आई होती है और आई का ये रेटिना होता है, और यहाँ अपन लेंस का यूज करते हैं, कोई रे यहाँ पे स्पेस होती है, तो यहाँ ऑब्जेक्टिव लेंस के ठीक सामने है, इमेज भी यहाँ जो ये बनाता है उसके सामने होती है। हमेशा वी और you lens वाले फॉर्मूलों के जो आई डिफेक्ट क्वेश्चन आते हैं उन सब में हमेशा नेगेटिव है, वी भी नेगेटिव होगा, you negative, जो दे रखा है उसको नेगेटिव पुट कर दीजिए। तो आइए साहब, पी हमारे पास कितनी है, एक्स, वो तो प्लस में दे रखा है, वन अपॉन वी, तो वी हमारे पास था कितना, एक्स पर माइनस का x, minus into one upon ये माइनस का एक्स बाई टू, माइनस का एक्स बाई टू। तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो माइनस माइनस क्या हो गया साहब, प्लस टू चला गया ऊपर, तो इसको ऐसा लिखा जा सकता है क्या, माइनस का वन अपॉन एक्स और प्लस का कितना टू बाई एक्स। तो इसको आपने किया सॉल्व, तो ये आप यहां से देख सकते हो माइनस का वन अपॉन एक्स, ये टू और ये वन, तो यहां रहा कितना हमारे पास x is equal to one by x और x square equal to one, x square equal to one, x square equal to one है तो x कितना root of one, root of one, तो इसका आंसर आपका आ गया प्लस माइनस वन। और ऑप्शन कौन सा है इसमें ठीक है भाई, सेकंड। तो क्वेश्चन नंबर फोर का आपका सही आंसर जा रहा है सेकंड। ठीक है, इसे वैसे भी आप देखना चा, चाहते हो तो कर सकते हो, फोर का आंसर आपका सेकंड है। अच्छा, इसमें देखो अब ये प्लस का होना चाहिए कि माइनस का होना चाहिए, अगर इसमें तो अपने दोनों आ रहे हैं तो आप देखना चाहते हैं कौन सा आपका डिफेक्ट कौन सा है। लॉन्ग साइटेड लेंस होता है तो डेफिनेटली आपको मालूम है इसमें कॉन्वेक्स लेंस की रिक्वायरमेंट होती है, तो प्लस का आता है। नेक्स्ट, एक लेंस है कोई जिसकी फोकस लेंथ कितनी है 15 सेंटीमीटर, जिसका म्यू दे रखा है ये, तो पहले एयर में रखा है और ग्लास से बना है, कांच से बना हुआ है, और कहा जा रहा है कि अगर इसको अपन mu equal to four by three में पुट कर दे, प्लेस कर दें, तो ऐसा करने से उसकी फोकस लेंथ क्या हो जाएगी। तो पहले कहां रखा हुआ है, एयर में, उसके बाद कहां ले जा रहे हैं इसको अपन, मीडियम में। तो ऐसे में जो फोकस लेंथ इसकी है F medium, F dash upon F किसका, एयर। आप जानते हैं लेंस का जो फॉर्मूला होता है one upon F is equal to कितना, mu minus one into one by R one minus one upon R two. आप रेडियस ऑफ कर्वेचर, ये तो सारा पोर्शन कांस्टेंट है, तो ओनली मीडियम बदल रहे हैं, तो मीडियम बदलने से फोकस लेंथ कैसे बदलती है, तो एफ डैश का वैल्यू तो है हमारे पास देखो म्यू डैश, पर म्यू डैश एक्चुअली है क्या, आप मीडियम कहाँ ले जा रहे हो, ये फोर बाई थ्री, तो एक्चुअली ये होता है लेंस का मीडियम के रेस्पेक्ट में माइनस वन, और पहले था लेंस का मीडियम के रेस्पेक्ट पर ये डैश, ये पहले वाला माइनस वन। अब एक्चुअली देखो यहां यदि इसको अपन हटा दें या ऐसे ही कर लेते हैं, तो ये पहले लेंस का था, ग्लास का बना था, तो ये एक्चुअली है क्या, ग्लास का एयर के रेस्पेक्ट में, तो ये है कितना म्यू ग्लास एंड three by two upon one minus one, तो three by two upon one minus one, तो इसकी वैल्यू हमारे पास कितनी वन बाई टू आएगी। यहां से अपन निकालते बाद में, ये है ग्लास का वाटर के रेस्पेक्ट में, तो ग्लास का वाटर के रेस्पेक्ट में तो थ्री बाई टू अपॉन कितना फोर बाई थ्री माइनस का वन, और इसलिए ये हो गया nine by eight minus one यानी वन बाई एट।
वन बाई एट। तो कुल मिलाकर के वैल्यू हमारे पास है one by two upon one by eight, तो ये हो गया four by one. F dash कितना, फोर एफ, एफ कितना है पंद्रह सेंटीमीटर, तो एफ कितनी होगी साठ सेंटीमीटर, सिक्सटी हो जाएगी। और ये बिल्कुल फिक्स क्वेश्चन है, जब भी किसी लेंस को, किसी प्रिज्म को आप पानी में डुबो देते हैं जो ग्लास से बना होना चाहिए, तो उसकी फोकस लेंथ जो है हमेशा चार गुना हो जाती है, फोर टाइम्स, और पावर कितनी होती है पी बाई फोर, पावर होती है रिड्यूस टू वन बाई फोर, पच्चीस परसेंट पावर रह जाती है, सेवेंटी फाइव परसेंट पावर आपकी लॉस हो जाती है। ओके, तो इसका सही आंसर आपका है सिक्सटी सेंटीमीटर। नेक्स्ट है, खगोल दूरदर्शी में अंतिम प्रतिबिंब कैसा बनता है? तो खगोल दूरदर्शी में आप जानते होंगे हम दूर की वस्तुओं को देखने में काम में लेते हैं फोटो, यहाँ पहले फोटो बनती है, इसको अपन फिर काम में लेते हैं। ये फोटो जो बनती है यहाँ पर कैसी बनती है, ये तो है रियल, ये इसको बोलते हैं इंटरमीडिएट इमेज, मध्यवर्ती इमेज बनती है जो कैसी है, रियल है, स्मॉल इमेज होती है। और इससे फिर हम लोग दूसरा इमेज बनाते हैं, वो कैसा हुआ करता है, ये है वर्चुअल। पर इसके रेस्पेक्ट में देखो जो मेन जो ऑब्जेक्ट है उसके रेस्पेक्ट में ये इमेज किस प्रकार की है, इन्वर्टेड और वर्चुअल, यानी वर्चुअल और इन्वर्टेड, यानी आभासी और उल्टा। नेक्स्ट, तो इसमें है कि लेंस इसकी फोकस डिस्टेंस कितनी पंद्रह सेंटीमीटर है, ये तो वापस आ गया क्वेश्चन। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग, हाँ एक प्रिज्म का दे रखा क्वेश्चन, तो आप देखो प्रिज्म के अंदर यहाँ इसको अपन मानते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस मान लो आई, ये हो गया आपका एंगल ऑफ इमरजेंस ई, और ये होता है आपका डेल्टा। तो जो सामान्य डेल्टा जो होता है, नॉर्मल जो डेविएशन है, उसमें अपन पढ़ते हैं delta plus A is equal to I plus E, और हमको पूछा है एंगल ऑफ प्रिज्म, तो आई प्लस ई माइनस का डेल्टा। तो आई प्लस ई तो कितना है sixty plus fifteen seventy five minus का थर्टी, तो ये हो गया फोर्टी फाइव, सेकंड आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट, दो हमारे पास कोहेरेंट सोर्स हैं, कला समझ स्रोत हैं, जिनकी इंटेंसिटीज कितनी है आई और फोर आई, इनको अपन सुपर इंपोज कर रहे हैं। तो आपसे पूछा मैक्सिमम इंटेंसिटी कितनी है और कम से कम इंटेंसिटी है वो कितनी है। तो जब भी इसको अपन सुपर इंपोज करते हैं तो आई जो रिजल्टेंट हुआ करता है वो होता है कि I one I plus I two four I plus two of root of I one into I two यानी फोर आई और कॉस फाइव, फाइव यहाँ पे फेज डिफरेंस है। अब मैक्सिमम होने के लिए, मिनिमम होने के लिए, तो ये जो इसका वैल्यू है वो रेंज में अपन लेते हैं, तो प्लस का वन मैक्सिमम के लिए और कम से कम के लिए माइनस का वन, और ये है कितना हमारे पास five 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 I plus minus, यदि इसको प्लस माइनस लेके यूज कर लेता हूं तो फोर का रूट कितना हुआ टू, तो प्लस माइनस फोर आई, plus minus four I. यदि इसको प्लस में लें तो फाइव प्लस फोर कितना, नाइन, नाइन आई, और कम से कम लेंगे तो फाइव माइनस फोर कितना हुआ, आई। तो मैक्सिमम कितना है, नाइन आई, और कम से कम कितना है, आई। तो राइट आंसर इसका थर्ड। नेक्स्ट, यंग के डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में क्वेश्चन कह रहा है कि अगर हम लोग जो पीला प्रकाश होता है, येलो लाइट होती है, उसको हम रिप्लेस करके और वहां लगा दें मोनोक्रोमेटिक ब्लू लाइट। यहां क्वेश्चन ध्यान देना, हमने कंप्लीट लाइट को चेंज किया है। जैसे जो single slit sorry double slit Young slit experiment है, ये डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट आप जानते होंगे, और यहाँ ये स्क्रीन होती है और इस पे आपका इंटरफेरेंस ये पैटर्न बनता है। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, पहले यहाँ जो प्रकाश था वो पहले कौन सा था, येलो। अब इसको बदल रहे हैं किससे है, ब्लू से। पहले लेमडा किसकी येलो थी, अब लेमडा कौन सी है, ब्लू की। तो जो यहाँ फ्रिंजें बनती हैं, इन फ्रिंजों की जो विड्थ होती है बीटा, वो हुआ करती है lambda D upon small D. Setup अपने बदलाव नहीं है और लेमडा बदल दिया तो बीटा प्रोपोर्शनल कितना लेमडा है, बीटा प्रोपोर्शनल टू लेमडा। तो आपने लेमडा को डिक्रीज किया कि इंक्रीज किया, आप जानते हैं विबग्योर आपके सामने है विबग्योर। तो विबग्योर में आप देखिए पीले से हम जा रहे हैं, येलो से जा रहे हैं अपन कहां, ब्लू, और इस तरफ रेड, आप इस तरफ लेमडा है वो होती है डिक्रीज। लेमडा हमने डिक्रीज कर दिया तो फ्रिंज विड्थ भी क्या हो जाएगी, घट जाएगी। Fringe will, fringe width will decrease. तो इसका आंसर आना चाहिए आपका फर्स्ट। नाइन का आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट। ओके, तो कोई इश्यू नहीं है साहब। हाँ, अगर ये कहता ना कि एक को येलो से एक को ओपन कर दें ब्लू से, इंटरफेरेंस नहीं होगा, क्योंकि अब ये कोहेरेंट सोर्स नहीं रह पाएंगे और फिर इंटरफेरेंस भी कैसे हो सकता है, नहीं हो सकता। हाँ जी, अब इसमें क्वेश्चन ये है कि white light is used to illuminate the two slits in a Young's double slit experiment. The separation between the slits is B and the screen is at a distance of this. This बोले तो स्मॉल d। ओके, क्वेश्चन ये है देखो ऐसा कि ये मान लो अपने पास एक YDSE experiment है और इन दोनों के बीच का एक सेपरेशन है, यहाँ एक स्क्रीन है और लाइट से यहाँ बननी है ये S1 और ये आपका S2। आपसे पूछा है इसके ठीक सामने इस वाले पॉइंट पे कौन सी वेवलेंथ एब्सेंट है, कौन सी वेवलेंथ है वो एब्सेंट है। अब एब्सेंस का पूछा इसका मतलब डिस्फेयर तब तब होगी ना जब वहां पे विनाशी व्यतिकरण हो जाए, डेस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो जाए। तो डेस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होने के लिए क्या कंडीशन आएगी, तो और डिस्टेंस हमको ये दे रखा है बी डिस्टेंस, वो दे रखा डिस्टेंस कितना हमारे पास ये डी लिखा है।
और लिखा है डी की जो वैल्यू है वो कैसी बहुत ज्यादा है किससे, बी से, इन पास में है ये। ऐसे में तो यहाँ इस पॉइंट पे जो इसका अगर मैं कह दूं बी है तो ये बी बाई टू, ये वाई के रूप में अपन काम में लेते हैं। तो इस पॉइंट का जो पाथ डिफरेंस होगा डेल्टा, वो हुआ करता है कितना, y into D by capital D. इस y का वैल्यू है कितना, और जो अपन यहाँ जो फॉर्मूला यूज करते हैं उसके अकॉर्डिंग बी बाई टू, तो बी बाई टू, डी के स्थान पे हम लोग क्या यूज कर रहे हैं, बी, कैपिटल डी को हमने ले रखा है ये, तो बी स्क्वायर अपॉन कितना है, टू डी। अब ये पाथ डिफरेंस अगर डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस यानी विनाशी व्यतिकरण की शर्त को पूरा करेगा तो अभी तो होगा ना, तो B square upon two D अगर है कितना लेमडा बाई टू या थ्री लेमडा बाई टू या मान लो फाइव लेमडा बाई टू, अगर इन इक्वेशंस या इन वैल्यू को फॉलो कर रहा है तो निश्चित रूप से वहां पर क्या होगा, ये रंग एब्सेंट हो जाएंगे। तो अभी लेमडा कौन कौन से हो सकती है, ये लेमडा अगर अपन निकालें इससे तो टू से टू उड़ा देते हैं तो कितना बी स्क्वायर अपॉन डी आ गया। इसको सॉल्व करेंगे तो लेमडा यहाँ से कैंसिल नहीं होगा, यहाँ तो आपका लेमडा अपॉन टू था ये, तो टू से टू कैंसिल हो गया, तो बी स्क्वायर अपॉन कितना three D, B square upon D, B square upon कितना थ्री डी, बी स्क्वायर अपॉन कितना फाइव डी। ये जो वेवलेंथ होंगे सारे के सारे एब्सेंट हो जाएंगी। ठीक है जी, इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए, राइट आंसर कौन सा होना चाहिए साहब, तो D square upon five D. ठीक है, तो ये आप लोग देख सकते हैं। नेक्स्ट पे चलते हैं। <clears throat> एक होल है, उसका साइज कितना पॉइंट वन फाइव सेंटीमीटर है, पर्दा इसे इतनी दूरी पर रखा गया है और इसमें लेमडा इतनी है, तो विवर्तन प्रतिरूप का जो फ्रिंज की चौड़ाई कितनी होगी, सेंट्रल जो फ्रिंज होती है। तो सिंगल स्लिट एक्सपेरिमेंट आप जानते होंगे, ये एक सिंगल स्लिट है जिसका डायमीटर या जो उसका अपर्चर है वो कितना ए है, और ये स्क्रीन है यहाँ बनती है, आप देख सकते हैं एक सेंट्रल फ्रिंज, और ये डिस्टेंस या लेंस का अपन उपयोग करते हैं, लेंस की फोकस कितनी एफ हुआ करती है, तो ये जो फ्रिंज बनती है सेंट्रल फ्रिंज, उसकी जो विड्थ हुआ करती है, ये ये विड्थ जिसको अपन बीटा मान लेते हैं साहब, बीटा, ये जस्ट जो फॉर्मूला है कंपैरेटिवली अपन देखें तो वो वाई डी एस सी के ठीक डबल के बराबर होता है, टू लेमडा इंटू डी के स्थान पे यहाँ एफ अपॉन कितना ए, और इसमें वैल्यू पुट करेंगे तो आपका आंसर फोर्थ आ जाएगा। Next A one cos omega T, A two ये है, दो आपके पास कोहेरेंट सोर्स हैं और इन दोनों को सुपरइम्पोज कर रहे हैं, तो इससे रिजल्टेंट जो इंटेंसिटी है वो कितनी आएगी, किसके समानुपाती हो, वो अपने को पूछा जा रहा है। <clears throat> अच्छा क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है वैसे। तो दो वेव हमारे पास है, Y one is equal to A one cos omega T, तो इसको अपन बदल लें अगर तो कितना हुआ sine omega T plus pi by two.
Y two हमारे पास कितना है, A two sine omega T. तो अगर इन दोनों का आप सुपर इंपोज करेंगे तो सुपर इंपोज करने पे अगर इस A two sine omega T को अपन एक्स अक्ष से मान लें और ये 90 डिग्री पे इसके साथ सुपर इंपोज हो रहा है ए वन, तो ऐसे में जो इसका रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड बनेगा वो होगा कितना, A R is equal to A one square plus A two square का रूट। ये इसका रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड है। अब आप जानते हैं इंटेंसिटी जो हुआ करती है वो तो एम्पलीट्यूड जो होता है ना उसके स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होती है। इसका अपन स्क्वायर करेंगे तो क्या है, आना चाहिए A one square plus A two square. तो इंटेंसिटी किसके प्रोपोर्शनल है, A one square plus A two square के प्रोपोर्शनल। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट, ये हमारे पास है कि wavelength of light used in a optical instrument are this and this, the ratio of their respective resolving powers. Resolving जो पावर है एक रिजॉल्विंग लिमिट होती है, तो इसमें जो फॉर्मूले आप यूज करते हैं उसके अकॉर्डिंग अपन बात करें तो रिजॉल्विंग लिमिट जो होती है ना, लिमिट, लिमिट में लेमडा, ये प्रोपोर्शनल लेमडा होती है। रिजॉल्विंग जो पावर होती है वो proportional to one upon resolving limit, ये proportional one upon lambda. फॉर्मूले यूज करते हुए आप बढ़ेंगे। अब इसका जो रेशियो आपको निकालना है तो power, resolving power first upon resolving power second, तो लेमडा के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है तो फाइव बाई फोर, राइट आंसर आपका हो जाएगा फोर्थ। ठीक है जी, थर्टीन का आंसर है फोर्थ, बिल्कुल ठीक है सब। नेक्स्ट, यंग की डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में किसी पॉइंट पे पाथ डिफरेंस कितना दे रखा है अपने को, लेमडा बाई सिक्स। ठीक है, तो अब इसमें कह रहा है कि आई नोट कैसी मैक्सिमम इंटेंसिटी है, तो आई बाई आई नोट, तो पाथ डिफरेंस लेमडा बाई सिक्स है, यानी डेल्टा हमारे पास कितना है, लेमडा बाई सिक्स। तो इससे अपन निकाल लें क्या, phase difference delta phi. Delta phi equal to होता है के डेल्टा एक्स, डेल्टा एक्स मान लेता हूं ना, ये पाथ डिफरेंस है, तो two pi by lambda into lambda by six, बढ़ाओ इसको तो पाई बाई थ्री, यानी कितना हो गया साठ डिग्री, सिक्सटी। तो सिक्सटी डिग्री पे अब इसकी इंटेंसिटी कितनी हो जाएगी और मैक्सिमम कितनी है ये, तो इसका फॉर्मूला आप लोग जानते हैं, I is equal to I naught. वैसे I, अगर एक सोर्स की इंटेंसिटी आई नॉट हो तो अपन कहते हैं फोर आई नॉट, और ये cos square delta phi by two. अच्छा, डेल्टा फाई हमारे पास कितना है सिक्सटी, कोस सिक्सटी बाई टू तो थर्टी डिग्री, और कोस थर्टी कितना होता है रूट थ्री बाई टू, उसका square three by four, three by four, तो आई नॉट इंटू कितना थ्री बाई फोर, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा फोर्थ। बहुत दूरी पर इस तारे से आ रहे स्पेक्ट्रम रेखा इतनी है, प्रकाश की लैम्डा इतनी हो जाती है, तो तारे से दूर जाने का वेग कितना है। इस spectral line lambda equal this in the light coming from a distant star, ये कोई स्टार है और उससे हमारे पास लाइट आ रही है, और वो रियल में इतनी है और आपको फील इतनी हो रही है, तो लेमडा तो बढ़ रही है। लेमडा अगर इंक्रीज हो रही है इसका मतलब है कि स्टार हमसे दूर जा रहा है, रिसेशन हो रहा है उसका, वो हमसे सेपरेट हो रहा है, हमसे अप्रोच नहीं कर रहा है, हमारे पास नहीं आ रहा है, दूर जा रहा है। अब इसमें जो फॉर्मूला अगर आपने जान, जाना हो तो delta lambda upon lambda equal to plus minus कितना V by C. Delta lambda change कितना है, ये बावन सौ हो गया, पहले कितना पांच हजार था, डिफरेंस कितना दो सौ एंगस्ट्रॉम, कितना इनिशियल कितना है five thousand angstrom equal to कितना we by सी, और इससे अपन वी निकालेंगे तो देखो इसको उड़ा देते हैं, एंगस्ट्रॉम इससे कैंसिल हो गया, ये इससे कैंसिल हो गया, वन अपॉन ट्वेंटी फाइव आ गया, वन अपॉन ट्वेंटी फाइव। तो v equal to हमारे पास कितना है c in v equal to हो गया c by twenty five, c by twenty five, c कितना है तीन दस की पावर कितना आठ अपॉन ट्वेंटी फाइव। अगर इसको चार से गुणा चार से भाग दे दूं हो गया आपका हंड्रेड, हटाओ इसको पावर कितनी होगी सिक्स, तो बारह, तो बारह इंटू कितना दस की पावर छह, तो वन पॉइंट टू इंटू टेन की पावर सेवन मीटर पर सेकेंड इसका आंसर आ जाएगा। अच्छा, ये एक सामने क्वेश्चन है, इस तरह से वेव आ रही है तो इस तरह से वापस रिफ्लेक्ट होगा, तो जो इसका बनेगा वेव फ्रंट इस तरह से बन जाएगा। तो ऐसा वेव फ्रंट कौन सा है, थर्ड है। एक वाईडीएससी में सेंट्रल जो फ्रिंज होती है उसको कैसे पहचानेंगे? सेंट्रल जो फ्रिंज है उसकी पहचान तभी हो सकती है जब आप व्हाइट कलर का उपयोग करेंगे, और व्हाइट कलर का उपयोग करेंगे वाईडीएससी में यदि आपने जो यहां प्रकाश अपन यूज करते हैं ये मोनोक्रोमेटिक स्थान पे अगर व्हाइट लाइट यूज करेंगे तो सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज कैसी बनेगी, चमकीली बनेगी, और उसकी इंटेंसिटी अदर से अलग होगी, कलर्स भी उसके एक्सट्रीम पे दिखाई देंगे, तो बिल्कुल अलग सी आपको दिखाई देने वाली सेंट्रल फ्रिंज है वो ये बता सकती है कि आपने व्हाइट लाइट का यूज करा है, या सेंट्रल फ्रिंज है वो सबसे अलग होगी, सबसे न्यारी, सबसे प्यारी होगी, सबसे न्यारी सबसे प्यारी होगी, तो उसको अपन व्हाइट लाइट का उपयोग करते हुए चेक कर सकते हैं। दो हमारे पास पोलराइड हैं जिनकी इंटेंसिटी कितनी आई नॉट. क्वेश्चन है कि दो पोलराइड हैं, sorry sorry two polaroids are placed in the path of unpolarized beam of intensity I naught. Unpolarized कोई लाइट है जिसकी इंटेंसिटी कितनी आई नॉट है, उसके पाथ में आपने दो पोलराइड रखे हुए हैं, ठीक है। From the second polaroid no light is emitted from the second polaroid. If a third polaroid whose polarization axis makes an angle theta with the polarization axis of first polaroid. Okay, तो क्वेश्चन देखो इस तरह से है कि आपको दो करंट्स दे रखी है, ये फर्स्ट को पोलराइड की एक्सिस मान लो पास एक्सिस है, लाइट अपन डालें इसमें आई नोट इंटेंसिटी की, अभी इसका काम होता है 50% इंटेंसिटी को घटाना, दूसरा रखा है इसके ठीक 90 पे, ये मान लो फर्स्ट पोलराइड है, ये कौन सा है सेकंड, दोनों कैसे क्रॉस्ड हैं, दोनों लंबवत रखे हैं, इसलिए जो मेल्स लॉ से अपन इससे निकालते हैं इंटेंसिटी वो कितनी आएगी, जीरो आ गई।
अब इसने क्या कहा कि फर्स्ट जो है उस पर जो लाइट अपन डाल रहे हैं वही जो अनपोलराइज्ड लाइट है, इससे इसकी इंटेंसिटी कितनी हो गई, आधी हो गई। अब हम क्या कहते हैं कि जो सेकंड है ये तो पैसा रखा ही है, पर जो थर्ड है वो इसका हमने क्या किया, इससे थीटा एंगल पे रख दिया उसको। अगर थर्ड वाला, ये फर्स्ट है, ये सेकंड और ये थर्ड। अब देखो सेकंड पे जो इंटेंसिटी इंसिडेंट हो रही है वो कौन सी, आई नोट बाई टू है, तो जो निकलेगी इंटेंसिटी वो कितनी होगी, I naught by two into cos square theta. ये मेरे से होता है। अच्छा, ये इंटेंसिटी इससे निकल गई, अब इस पे गिरेगी। अब देखो ये, ये फर्स्ट तो इस तरह से है, सेकंड आपका इस तरह से है, थर्ड है वो ठीक इस तरह से है। तो अगर फर्स्ट में थर्ड में एंगल कितना थीटा का है, तो थर्ड में और सेकंड में एंगल कितना 90 माइनस थीटा का, 90 माइनस थीटा से लाइट इस पे इंसिडेंट होगी, तो जो फाइनली आउट होगा वो कितना होगा, जो इस पे गिर रही है वो आई नोट बाई टू और कोस स्क्वायर थीटा, और फिर इसका हम लोग क्या लेंगे, कोस स्क्वायर 90 माइनस थीटा, और कोस 90 माइनस थीटा होता है साइन थीटा, तो ये हो गया साइन स्क्वायर थीटा और कोस स्क्वायर थीटा। तो देखो आई नोट बाई टू और sine square theta into cos square theta, इसको ऐसा लिख सकते हैं अपन, इन पावर को यहां से हटा दें और कर दें इसको स्क्वायर। एक काम और कर सकता हूं कि अगर मैं इसको टू से अंदर मल्टीप्लाई, नीचे या अंदर से टू से मल्टीप्लाई कर दूं और टू यहां भी लिख दूं, कोई इश्यू नहीं आएगा, पर इसको बाद अपन बदल सकते हैं। यदि इसको यहां से अपन ने मल्टीप्लाई किया टू से, डिवाइड भी किया कैसे टू से, बन गया two sine theta cos theta upon two, इसका होल स्क्वायर, और ये बन गया साइन टू थीटा। तो देखो, और टू का स्क्वायर कितना फोर, फोर यहाँ, तो दो इंटू चार एंड टू इंटू फोर कितना eight, I naught upon eight into कितना, ये साइन टू थीटा का भी होल स्क्वायर, तो sine square two theta, I naught by eight sine square two theta. बस इसमें ध्यान रखना कि जो लास्ट वाले से लाइट निकल रही है वो कितनी निकल रही है। कई बार बोलते हैं जीरो निकल रही है तो दोनों कैसे क्रॉस्ड होंगे, निकल रही है मैक्सिमम निकल रही है, दोनों आपस में पैरेलल होंगे। ऐसे क्वेश्चन आपको ध्यान रखने होंगे। इसका आंसर जो है I naught by eight sine square two theta. Next, silicon के लिए पोटेंशियल बैरियर कितना होता है सिलिकॉन का पॉइंट सात। अच्छा, D one D two D three ऐसे हमारे पास सेमीकंडक्टर जिनके बैंड गैप दे रखे हैं अपने को इतने इतने, तो कौन सा डायोड है वो 600 लेमडा के लाइट को डिटेक्ट कर सकता है? डिटेक्ट तभी कर पाएगा जब उसका जो अब 6000 की जो लाइट है इसके ऊपर निकालते हैं एनर्जी, फोटोन की एनर्जी, तो वो है रफली कितनी 12400, 12400 अपॉन कितना लेमडा हमारे पास है six hundred, six thousand electron volt. इसको उड़ा दें हम लोग, ये 12.4 तो छह दो पॉइंट समथिंग, दो पॉइंट ये मान लो समथिंग आ गई है ना, थोड़ी ज्यादा हो जाएगी।
तो इसको अपन अप्रोक्स देखें, छह दूनी बारह, अठारह, चौबीस, पैंतीस, छह, छह पंजो तीस, छह छह, दो पॉइंट छह अप्रोक्स मान लेता हूं, दो पॉइंट छह के आसपास, ठीक है। जबकि ये 2.5 है, ये 2 पॉइंट है, ये 3 है। तो इसमें से कौन सा, अच्छा एक गड़बड़ कर दिया ना हमने, छह पॉइंट जीरो, छह पॉइंट, सॉरी सॉरी दो पॉइंट जीरो छह के आसपास एनर्जी आई है ना। तो अगर 2.6 है तो ये कौन सी लाइट, कौन सा डायोड इस लाइट को डिटेक्ट कर सकता है? लाइट तो दो तब डिटेक्ट कर सकता है ना। जैसे आप पढ़ते हैं, ये मान लो इसका CB है, ये कौन सा आपका VB है, और इनका ये डेल्टा ईजी आपको दे रखा है। तो जो फोटोन अपन यहाँ इंसिडेंट करेंगे, अगर उसकी एनर्जी डेल्टा ईजी जो होता है, डेल्टा ईजी इसके बराबर से बड़ा होता है डिटेक्ट कर पाएगा। तो अगर ये एनर्जी जिससे भी ज्यादा होगी, ज्यादा किससे है, सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट से, तो D2, तो D2 से D2 केवल इसको डिटेक्ट कर सकता है, अदरवाइज तो पॉसिबल नहीं है। NE और VD ये सब दे रखे हैं, इलेक्ट्रॉन संख्या है सब ताप के बढ़ाने से। तो किसी सेमीकंडक्टर में अपन T को बढ़ाते हैं तो इलेक्ट्रॉन्स और होल है वो समान संख्या बढ़ते हैं, तो इलेक्ट्रॉन संख्या तो बढ़ेगी। अपवन वेग VD, drift velocity की क्या होता है, तो ड्रिफ्ट अपन पढ़ते हैं VD equal to कितना, म्यू इंटू ई। म्यू हमारे पास ई तो अपन अप्लाई करते हैं, म्यू है कितना, E into tau by M into E. अच्छा E इंटू एम ये तो इलेक्ट्रॉन के चार्ज और मास है कांस्टेंट है। टो क्या होता है, एक तरह से लेमडा अपॉन कितना, रूट ऑफ लेमडा अपॉन कर दूं VT, पर VT होता है क्या, three K T by small M, three K T by small M into E. तो आप यहां से देख सकते हैं लेमडा तो अप्रोक्स कांस्टेंट रहता है, ई अपन अप्लाई कर रहे हैं सभी कांस्टेंट है। तो ये जो आप डिपेंडेंस देख रहे हैं तो VD proportional to कितना, वन अपॉन रूट टी के आसपास आ रहा है, और ऐसे में टी बढ़ाओगे तो VD है वो घट जाएगी, तो VD घटेगा। नेक्स्ट चलते हैं, इसमें है कि दो हमारे पास डायोड है 25 ओम का, और ये कह रहा है कि फॉरवर्ड बायस में रेजिस्टेंस कितना दे रहा है 25 ओम, और रिवर्स में दे रहा है कितना है इन्फिनिटी। तो ऐसे में जो करंट कैसे क्या फ्लो करेगी, तो देखो ये 5 वोल्ट है दोस्तों, ये 25 है, सब लगा रखे, इसका खुद का रेजिस्टेंस भी कितना है 25 ओम। और देखो ये प्लस माइनस, ये high voltage low voltage, high voltage low voltage, high और लो, ये फॉरवर्ड ये रिवर्स, रिवर्स तो ब्रेक हो गया, नो करंट, ये फॉरवर्ड कितना, इसका खुद का 25 ओम लग गया, करंट फ्लो करेगी इसमें से तो। अब 25 और ये कितना 125 150 ओम, यह करंट फ्लो नहीं, I three तो जीरो है, I three तो कितना जीरो है, इसका मतलब ये ऑप्शन संभव नहीं है, तीन में जीरो जीरो है, ठीक है।
अच्छा, उसके बाद देखो ये कितना है 150, ये भी 150, दोनों आपस में कैसे हैं? पैरेलल। तो 150 और 150 कितना हुआ? 75, 75 और 25 कितना हो गया? 100। तो ऐसे में जो करंट यहां से स्टार्ट होने वाली है मेन करंट, वो कितनी है? देखो मेन करंट जो हमारे पास है, तो इसमें मेन करंट कितनी होगी? देखो हमारे पास 5 अपॉन हंड्रेड, तो पॉइंट जीरो फाइव एम्पियर। अब जो इसमें करंट जाएगी दोनों बराबर ही हैं, तो हाफ हाफ करंट होगी, इसकी हाफ वो कितनी है? पॉइंट जीरो दो पांच एम्पियर। तो I one I I sorry I one I two I three I four, I one कितनी? Point zero five, point zero five, I two उसका हाफ, I three zero, फिर ये हाफ, तो इसका राइट आंसर आपका सेकंड बन जाएगा। नेक्स्ट, तो इसमें ये है साहब क्वेश्चन कि पहले तो देखो लॉजिक गेट दे रखा है अपने को, ये इसके इनपुट है, आउटपुट कैसा आएगा हमको बताना है। तो इनपुट आउटपुट चेक करें तो उससे पहले देखो हमारे पास लॉजिक गेट दे रखा है, ये एक्चुअली कौन सा लॉजिक गेट है? ये ये है नैंड गेट, है ना। तो नैंड गेट है, इसको अपन ने इनपुट दे रखा है सिंगल, तो ए से क्या हो गया ए बार, बी से क्या हो गया बी बार, इसमें A A bar input B bar input चला गया, और ये एक्चुअली हुआ A bar dot B bar. इसको अपन चाहें तो ऐसा लिख सकते हैं ए प्लस बी का बार। जब इसको वापस रिकम्बाइन करेंगे तो कंबाइन करेंगे तो साइन बदल देंगे। अब ये इसमें इनपुट जाएगा और ये नॉट गेट की तरह से बिहेव कर रहा है, तो आप जब ए प्लस बी के बार का डबल बार कर देंगे तो आउटपुट हमारे पास कितना आ गया ए प्लस बी। अच्छा ए सॉरी सॉरी ये यहां से आपको मिला कितना ए प्लस बी का बार, फिर इस पे नोटिंग करेंगे तो ए प्लस बी के बार का बार यही हो चुका है, यानी यहां आपको क्या मिल चुका था ए प्लस बी। उसके बाद ये इस पे इनपुट गया, ये नॉट गेट है, तो आपको मिला ए प्लस बी का बार। एक्चुअली बन चुका है नोर गेट, नॉर गेट यानी ए प्लस बी का बार अपने को करना है। तो देखो अब इसमें जो इनपुट है, इनपुटों को अपन चेक करते हुए आगे बढ़ेंगे, तो ये इसका ए प्लस बी का बार आ चुका है। अब ध्यान करो कि ये इनपुट जो है ना, इसमें देखो क्या है, ये जीरो, इसके करस्पॉन्डिंग कितना है, सॉरी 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 सॉरी, ये वन, इसके करस्पॉन्डिंग कितना zero, one one zero one one zero, और ये आपका जीरो और जीरो। इस टाइम इंटरवल का आपको आउटपुट पूछा है। तो इसमें a plus B की, इसका a plus B कितना वन, उसका बार वन, वन का बार कितना? Zero, one plus one one, उसका बार कितना, क्योंकि हम लोगों को फाइंड करना क्या है, ए प्लस बी, यानी इसका आउटपुट वाई जो है वो एक्चुअली है क्या, ए प्लस बी का बार, तो उसकी पहले टेबल बना लो। तो ए प्लस बी एन दोनों को आप ए प्लस बी कर रहे हैं तो वन और जीरो, वन का बार जीरो, वन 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 का बार कितना जीरो, जीरो वन वन का बार कितना जीरो, वन जीरो वन का बार जीरो, जीरो का बार वन। इसका मतलब फोर तो जीरो है, बाद में कितना वन है, फोर जीरो है, वन बाकी वन है, तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा सेकंड। अच्छा, ये फोटोडायोड का क्वेश्चन दे रखा है, फोटोडायोड इंटेंस दे रखी है अपने को, ये पूछा है। तो आप जानते हैं इसमें जो ये रिवर्स करंट होती है, ये I one intensity का है, ये आई टू का, I three का, जितनी अपन लाइट की इंटेंसिटी बढ़ाते हैं उसी रेशियो में करंट है वो बढ़ती है। तो जब यहाँ पे I three और ये आई टू और ये I one का ऑर्डर है, तो जो धारा का करंट का ऑर्डर होता है ना, करंट का जो ऑर्डर है, वही इंटेंसिटी ऑफ लाइट का ऑर्डर होता है, क्योंकि जितनी इंटेंसिटी ऑफ लाइट बढ़ाएंगे उतने फोटॉन्स अधिक गिरेंगे, उतने फोटोन गिरेंगे, उतने बॉन्ड ब्रेक होंगे, बॉन्ड की प्रोपोर्शनल करंट है वो बढ़ेगी। तो इसलिए जो धारा का या करंट का रेशियो है वही या ऑर्डर आपका इंटेंसिटी ऑफ लाइट का होता है। नेक्स्ट, कार्बन और सिलिकॉन जो है उसमें आप जानते हैं कि क्वेश्चन दे रखा है कार्बन सिलिकॉन में ज्यादा कंडक्टिव कौन है, तो कार्बन के अंदर तो आप जानते हैं जो इसके फोर आउटरमोस्ट इलेक्ट्रॉन के बात करें अपन वैलेंस इलेक्ट्रॉन, वो सेकंड ऑर्बिट में होते हैं, सिलिकॉन में थर्ड में होते हैं। तो कार्बन के अंदर जो चार इलेक्ट्रॉन हैं जो कि आउटरमोस्ट के हैं, जो सेकंड ऑर्बिट में हैं, न्यूक्लियस के ज्यादा पास हैं, अधिक बॉन्डिंग से हैं, अधिक बंधे हुए हैं, उनकी कंडक्टिविटी ज्यादा नहीं हो पा रही है, तो वो रीजन मस्ट होता है। और इसलिए आप ये कह सकते हैं कि इसकी कंडक्टिविटी कैसी होती है, कम होती है। यानी कार्बन के दो दूसरे कोष में चार इलेक्ट्रॉन पाए जा रहे हैं, सिलिकॉन में तीसरे कोष में चार इलेक्ट्रॉन पाए जा रहे हैं, वो दूर हैं, उनकी कंडक्टिविटी ज्यादा होती है। अच्छा, यह है सिलिकॉन डायोड। तो सिलिकॉन डायोड के लिए देखो ये थ्री और ये क्वेश्चन NEET में आपका पूछा भी जा चुका है, तीन वोल्ट है। अगर सिलिकॉन डायोड है और देखो प्लस माइनस ये पी पार्ट है, एन पार्ट ये आपका है दे रखा है, तो इसमें जैसे ही करंट फ्लो होना शुरू होगा तो कम से कम कितना पॉइंट सेवन वोल्ट का ड्रॉप इस पे होगा। अब पॉइंट सेवन ड्रॉप इसको मैं ग्राउंडेड करता हूं, ग्राउंडेड करने पे यहाँ इसका वोल्टेज कितना जीरो, यहाँ वोल्टेज कितना जीरो, यहाँ तक वोल्टेज कितना आपका जीरो है, माइनस से प्लस कितना हो गया थ्री वोल्ट, ये आपका प्लस का थ्री वोल्ट, इसमें से पॉइंट सेवन ड्रॉप इस पे होगा तो यहाँ कितना हुआ टू पॉइंट थ्री वोल्ट। अब टू हंड्रेड ओम का जो पोटेंशियल डिफरेंस कितना है दो पॉइंट तीन वोल्ट और जीरो, तो करंट कैसे ऐसे फ्लो करेगी, और इसका हम लोग I find करते हैं तो आई कितना है देखो टू पॉइंट थ्री अपॉन टू हंड्रेड। यदि इसको अपन फाइव से मल्टीप्लाई फाइव से डिवाइड कर दें तो ये होगा वन थाउजेंड, तो पांच तीन कितना पंद्रह और दस और ग्यारह, ग्यारह पॉइंट पांच, ये है थाउजेंड, इसको ले ऊपर तो मिली एम्पियर बन गए, तो इसका राइट आंसर आपका फर्स्ट बन जाएगा।
नेक्स्ट, हाइड्रोजन एटम के एंथ ऑर्बिट में जो इलेक्ट्रॉन है उसका मैग्नेटिक मोमेंट कितना होता है? तो अपन जानते हैं J इक्वल टू होता है N E H upon four pi M. तो J यहाँ पे N के ठीक प्रोपोर्शनल है, आंसर इसका फर्स्ट आ जाएगा। हाँ साहब, तो इसमें क्वेश्चन देखो नेक्स्ट, तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपन शुरू करते हैं। क्वेश्चन है the shortest wavelength of the Brackett series. Brackett की शॉर्टेस्ट, जैसे यदि अपन बनाएं इसको ऐसे n equal to one two three four और फाइव, ये लाइमन, बामर, पासन और ब्रैकेट। तो ब्रैकेट की शॉर्टेस्ट का मतलब इन्फिनिटी से आप आते हैं चार में, ठीक है। तो कह रहा है कि हाइड्रोजन लाइक है उसकी ब्रैकेट की शॉर्टेस्ट, उसका एटॉमिक जेड है। और फिर कह रहा है बामर की, हाइड्रोजन की बामर सीरीज की कौन सी है, वो भी शॉर्टेस्ट, हाइड्रोजन की बामर की, बामर की शॉर्टेस्ट का मतलब आप आ रहे हैं इन्फिनिटी से कहां, दो पर। तो अब दोनों की लेमडा अगर इक्वल है तो आपको पूछा कि जेड का वैल्यू कितना है। फिर सुन लीजिएगा, हाइड्रोजन लाइक का तो कौन सा है, ब्रैकेट का लास्ट यानी शॉर्टेस्ट, यानी मैक्सिमम एनर्जी की लेमडा की कम से कम वैल्यू होने पर। तो ऐसे में जो लेमडा अपन इसका निकालेंगे तो लेमडा किसकी है, hydrogen like equal to lambda किसकी है, हाइड्रोजन की, पर ये है ब्रैकेट की शॉर्टेस्ट, ये ब्रैकेट की शॉर्टेस्ट है, ये बामर की शॉर्टेस्ट। तो लेमडा का फॉर्मूला अपन जानते हैं, one upon lambda is equal to R Z square into one upon N one square minus one upon N two square. N two हमारे पास इन्फिनिटी है तो जीरो हो गया, तो वन अपॉन एन का स्क्वायर। तो ऐसे कर सकते हैं क्या, दोनों को इक्वल कर दो ऐसे सीधे से one upon lambda one lambda, तो ऐसा कर दो, देखो आर पहले में जेड का स्क्वायर इनटू, आप कहां जा रहे हो साहब, फर्स्ट वाले में है फोर में, फोर का मतलब हो गया sixteen is equal to second में आर इंटू वन का स्क्वायर हाइड्रोजन है और ये हो गया टू का स्क्वायर यानी फोर। आर से आर को उड़ा देते हैं, फोर से फोर हो गया, Z square equal to four, Z square equal to four, तो जेड कितना हो जाएगा टू। अच्छा, इसमें लेमडा को अपन ने क्या कर दिया है, देखो लेमडा, ये फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट का क्वेश्चन है और इसमें अपन क्या कहते हैं, लेमडा, पहले लेमडा का फोटोन डाल दिया लेमडा वन का, तो इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी कितनी है के वन, ठीक है जी, और लेमडा का है तो कितनी के टू, लेमडा वन कितनी है टू लेमडा टू। देखो लेमडा टू, इससे आप देखो लेमडा टू कितना है, लेमडा वन बाई टू, तो लेमडा को अपन ने हाफ कर दिया, फ्रीक्वेंसी को डबल कर दिया, एनर्जी डबल कर दी, तो ऐसा करने पे जो इलेक्ट्रॉन निकलते हैं उनकी जो काइनेटिक एनर्जी के टू होती है वो डबल से भी कुछ ज्यादा होती है, टू के वन से थोड़ी ज्यादा होती है। तो ऐसा किसमें आ रहा है, इस ऑप्शन को देखो आप, यहाँ के वन है तो के टू कितना है, टू के वन से बड़ा, टू के वन से बड़ा।
यहां ये कह रहा है कि एक हाइड्रोजन परमाणु है, वो एक्साइटेड स्टेट में है, जिसकी क्वांटम नंबर कौन सी है, एन, यानी कोई एच एटम है, एन से कहां पे, एन से वन में आ रहा है, एन से वन में आ रहा है, तो जो फोटोन इमिट कर रहा है उसकी वेवलेंथ दे रखी है लैम्डा, तो इस एन का वैल्यू कितना होगा, तो लैम्डा एक्चुअली है कितना, वन अपॉन लैम्डा, और आर जेड कितना है वन का स्क्वायर इंटू वन अपॉन आना कहां फर्स्ट में, तो वन अपॉन कितना एन स्क्वायर। अब इसे सॉल्व करोगे तो इसका आंसर आपका थर्ड आ जाएगा। नेक्स्ट ये कह रहा है कि कोई फोटो सेंसिटिव मेटल है और उसमें आपको बोला कि उसका अधिकतम काइनेटिक एनर्जी कितनी है, फोर इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो उसका स्टॉपिंग पोटेंशियल कितना है। अच्छा, यदि उसकी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी कितनी है, फोर इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, तो स्टॉपिंग वोल्टेज तो एक्चुअली होता है we not equal to होता है क्या है, kinetic energy maximum upon E, तो फोर ई वी अपॉन टू, तो कितना फोर इलेक्ट्रॉन वोल्ट आ जाएगा। थर्टी वन का आंसर कितना, सेकंड, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट, एक पदार्थ पर हमको क्या दे रखा है, एक बॉडी है, उसका वर्क फंक्शन कितना है, four. The work function of a substance is four electron volt. The longest wavelength of light that can cause photoelectron emission from this substance is approximately. तो एक सबस्टांस है जिसका दे रखा है अपने को वर्क फंक्शन फाइव नॉट कितना है, फोर इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो इससे इलेक्ट्रॉन इमिट करने के लिए हमको लैम्डा कितनी चाहिए, तो लैम्डा इससे पर निकालें तो लैम्डा एक्चुअली कितनी, बारह हजार चार सौ अपॉन चार, तो ये एक्चुअली, और ये किसमें एंगस्ट्रॉम में आएगा, तो इसको अपन हटाएं तो three one zero zero angstrom, और इसको बदले अपन नैनोमीटर में तो कितना, तीन सौ दस नैनोमीटर, तीन सौ दस नैनोमीटर। नेक्स्ट यहां है कि एक the de Broglie wavelength associated with photons protons changes by this, its momentum is changed by P naught, initial momentum of proton is. तो ये कह रहा है कि जब प्रोटॉन जो है उसकी लैम्डा को अपन इतना बदलते हैं तो मोमेंटम इतना से बदल जाता है, तो इनिशियल मोमेंटम कितना है। बड़ा प्यारा क्वेश्चन NEET में आ भी रखा है। तो डी ब्रोगली के कॉन्सेप्ट से अपन जानते हैं लैम्डा इक्वल टू कितना होता है, एच अपॉन पी, और परसेंटेज का पांच छोटा है तो इसको अपन अप्रोक्स कर सकते हैं। तो ऐसा है कि लैम्डा में दे रखा है, चलो ठीक है, लैम्डा प्रपोर्शनल कर दो वन अपॉन पी या पी की पावर माइनस वन, तो delta lambda by lambda into hundred is equal to कितना है, माइनस को लिखो पर ये चेंज के रूप में क्वेश्चन है, मोड का इस फर्क नहीं पड़ेगा, तो delta P upon P into कितना हंड्रेड।
अब सुनो, लेमडा का चेंज रखा है पॉइंट दो पांच परसेंट, ये वैल्यू हमारे पास कितनी है पॉइंट दो पांच, अगर दो one by four is equal to delta P, ये है चेंज और ये है पी इनिशियल, तो डेल्टा पी हमको दे रखा है P naught into hundred upon कितना पी इनिशियल। अब इसे सॉल्व करें हम लोग, पी इनिशियल तो करो इसको पूरा मल्टीप्लाई, चार सौ पी नॉट। नेक्स्ट, तो यहां है कि अल्फा पार्टिकल है moving horizontally makes an head on collision with elastically with a proton. एक अल्फा पार्टिकल है और ये किससे कोलिजन कर रहा है, an alpha particle moving horizontally makes head on collision with proton. तो अल्फा पार्टिकल देखो, ये अल्फा पार्टिकल है और इसका मास कितना है फोर एम पी, फोर एम मान लेता हूं, और ये मोशन करते हुए जा रहा है we speed से और किससे कोलिजन कर रहा है प्रोटॉन, तो इसका मास कितना है एम मान लेता हूं, रेस्ट में है तो यू, इसको मान ले अपन you one को मान लेता हूं यू, you to कितना हो गया जीरो। अभी कोलिजन करेंगे और इसका मास फोर एम, इसकी स्पीड मान लो we one हो गई और ये आपका एम, इसकी स्पीड कितनी हो गई we to. अब ये टक्कर कौन सी है, प्रत्यास्थ टक्कर है, elastic collision, V one V two के फॉर्मूले अपन जानते हैं। तो we one की वैल्यू है कितनी, we one होता है आपका एम वन माइनस का M two upon M one plus M two into U one. अगला स्टेप इसका जीरो है, you to पे आएगा तो वो जीरो हो गया, ये जीरो है। अब एम वन कितना फोर एम माइनस का एम, तो थ्री, थ्री अपॉन कितना फाइव, तो फर्स्ट है थ्री अपॉन फाइव you. दूसरे में आप इसकी वेलोसिटी निकालेंगे we to, तो we to हमारे पास कितना एम टू माइनस वो जीरो हो जाएगा और फिर आपका जस्ट रहेगा two M one U one upon कितना M one plus M two. M one कितना है फोर, तो देखो टू इंटू फोर अपॉन कितना फाइव, ये हो गया एट बाई फाइव। तो इसकी वैल्यू हम लोग लिखेंगे तो एट बाई फाइव you आ गया। ये फर्स्ट की स्पीड है, ये स्पीड सेकंड की है। आपको पूछा है कि जस्ट आफ्टर जो है इनकी जो डी ब्रोगली वेवलेंथ है उनका रेशियो क्या है, तो आप जानते हैं लेमडा इक्वल टू होता है H upon P, H upon M into V, H upon M into V, M और वी, तो इसलिए lambda one by lambda two is equal to हम लोग लिखेंगे तो ये होगा एम वन we one और एम टू we to. तो वैल्यू पुट कर दें, एम टू हमारे पास कितना है एम, एम वन कितना फोर एम। अच्छा जी, we to हमने अभी फाइंड करा है एट बाई फाइव you और ये है three by five U. M से एम उड़ा देता हूं, ये इससे कैंसिल, you से you cancel, ऊपर रहा आठ, आठ और इसको उड़ा दूंगा इससे चार से दो, दो बटा तीन, तो दो बटा तीन इसका रेशियो थर्टी फोर का आंसर है चार नंबर। बिल्कुल ठीक है साहब।
नेक्स्ट इसमें है कि light coming from a discharge tube filled with purely hydrogen. तो डिस्चार्ज ट्यूब से ऐसा माना जाता है कि इलेक्ट्रॉन इन्फिनिटी से आता है ग्राउंड स्टेट में, तो 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का फोटोन निकलता है। और ये कह रहा है कि जो फोटो निकल रहा है वो हम क्या करते हैं, फोटो इलेक्ट्रिक सेल के ऊपर इसको कर रहे हैं incident. The work function of the surface of the cathode is this. आप मान लो कि जो कैथोड है इस पे जो फोटोन अपन डाल रहे हैं वो है कितना, 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का। इसका वर्क फंक्शन कितना दे रखा है अपने को, फाइव not चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो ऐसे में जो इलेक्ट्रॉन यहां से निकलेगा उसकी के मैक्स कितनी होगी, 13.6 माइनस का 4। ठीक है। Which of the following value of anode voltage will with respect to cathode will likely to make the photo current zero. तो अब फोटो करंट जीरो है वो किससे बन सकती है, तो इसे अपन जब सॉल्व करेंगे तो हमारे पास वैल्यू जो आ रही है, यदि इसको अपन 14 मानते तो कितना होता 10, तो 9.4, 9.4 ये आपका इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो 9.4 इसका हो गया एक तरह से स्टॉपिंग पोटेंशियल। तो इसके बराबर या इससे अधिक होगा तो करंट जीरो हो जाएगी। तो इनसे जीरो पॉसिबल नहीं। आपका आंसर कितना है, फोर्थ। 35 का आंसर फोर्थ। नेक्स्ट, तो अगला क्वेश्चन है जी, नेक्स्ट, एक रेस्ट में कोई बॉडी रखी है जिसका मास कितना थ्री एम है और ये अचानक है सेगमेंट में टूट गया। तो जब भी कोई रेस्ट पार्टिकल सडनली ब्रेक होता है तो इसका रीजन होता है इंटरनल फोर्सेस सिस्टम में, और मोमेंटम इसका चेंज नहीं होता, दोनों पार्टिकल सेम मोमेंटम के होंगे, मोमेंटम सेम है तो आप जानते हैं मोमेंटम सेम होंगे तो लेमडा इक्वल टू कितना एच अपॉन पी होता है। जो मोमेंटम ही सेम है तो लेमडा भी कैसा सेम आएगा। अच्छा, ये प्यारा क्वेश्चन देखो इसमें कि जैसे आप लोग इमेज पढ़ते हैं तो इमेज में जैसे यहाँ एक तो जानने वाली चीज ये है कि एस जो है उसकी डिस्टेंस, ये डिस्टेंस टू एफ से ज्यादा है, तो ये तो डिस्टेंस टू एफ से कम है, टू एफ से ज्यादा है। दो पॉइंट है ये समझने वाले हैं साहब। तो मान लो कोई लेंस आपकी दर्पण है और ये मान लो इसका एफ और ये टू एफ। तो अगर कोई ऑब्जेक्ट, जैसे ऑब्जेक्ट अपन यहां रखते हैं, इसको पास लेके आते हैं, इमेज जो बनती है यहां से स्टार्ट होते हैं बढ़ती है। मान लो बॉडी इंफिनिटी पे है तो इमेज बनती है यहाँ, पास लाएंगे आप टू एफ पे रखो बॉडी तो इमेज टू एफ पे बन गई, और पास लेके आई इमेज आपकी बड़ी बन जाएगी, आपने रखा है इसको इमेज यहाँ बन गई, और पास लेके आओगे इमेज तो यहां से पीछे से फिर बढ़ते बढ़ते पीछे वापस पास आएगी। तो ऑब्जेक्ट और बड़ी वस्तु जो है ना उनके लिए आपसे पूछा हुआ है, तो इसको ढंग से आप क्वेश्चन को समझें। मैं थोड़ा वापस इसको समझाता हूं आपको। तो देखिए ध्यान दें, कि ये मिरर है कॉन्केव और ये आपका एफ और ये टू एफ, और डिस्टेंस जो ऑब्जेक्ट की है उसको जरा देखें, ये टू एफ, ये ना टू एफ से पहले भी टू एफ के बाद भी है, ये मैंने इसका देखो, तो ये एफ और ये टू एफ, तो ऑब्जेक्ट इस तरह से रखा है यूँ, टू एफ के पहले भी और टू एफ के बाद में भी। जो टू एफ के पहले वाला हिस्सा ना, इसकी इमेज बनेगी नीचे, ये वाला पॉइंट है, इसकी इमेज बनेगी नीचे, इसकी इमेज नीचे बनेगी। तो ये पॉइंट दो कैसे पॉइंट को अपन देख लें, इसकी एक ही इमेज बनेगी और ये एफ से परे है तो इसकी इमेज एफ और टू एफ के बीच में बनेगी, एफ और टू एफ के बीच में, और छोटी इमेज बनेगी। तो एक ही इमेज है यहां नीचे छोटी इमेज, और डी की भी ऊपर बनेगी, छोटी इमेज बनेगी, बिल्कुल ठीक है। और जो पास में है उनकी इमेज बड़ी बनेगी, सी वाला यहां बनेगा, डी वहां बनेगा, सी डैश डी डैश। तो मुझे तो सेकंड थर्टी सेवन का सेकंड आंसर सही लग रहा है और ये आंसर आपका सही है। नेक्स्ट देखो, इसमें पूछा है तीस degree the face P R of a prism P Q R of angle thirty degree is silvered, a ray is incident on face P Q. देखो सिंपल क्वेश्चन है ये, ये प्रिज्म दे रखा है, लाइट यहां से अपन कर रहे हैं इंसिडेंट, और ये सरफेस कैसी सिल्वर्ड है, तो सिल्वर्ड होने पे लाइट जैसे जाएगी वापस उसी पथ को फॉलो करते वापस आएगी। तो हमको पूछा क्या है the refractive index of the prism is, तो सिंपल देखो ये एंगल कितना 45, ये 90, और इसका प्रिज्म एंगल कितना है, ये है 30, इसके 30 होने पर कितना 60, तो ये कितना हुआ 30 बस। अब ये है एयर, इसलिए इसका म्यू कितना हुआ 1, ये है मीडियम, इसका म्यू निकालना है, तो आप यहां से स्नेल का नियम लगा दो, तो स्नेल्स लॉ लगाएंगे तो 1 1 साइन 45, 1 साइन 45 मतलब 1 upon root two, sorry 1 sine 45 यानी साइन 45 कितना होता है कितना है root two is equal to mu into कितना साइन 30, साइन 30 होता है 1 बाई टू, इसे अपन म्यू निकाल लेते हैं, 2 पर ले जाओ तो म्यू इक्वल टू कितना टू बाई रूट टू यानी कितना रूट दो, इसका आंसर आपका रूट टू आ जाएगा। नेक्स्ट, एक उत्तल दर्पण की एफ दे रखी है अपन 10 centimetre, focus length of a convex mirror is 10 centimetre. ये कॉन्वेक्स लेंस, कॉन्वेक्स मिरर, ये है साहब एक कॉन्वेक्स मिरर जिसकी फोकस लेंथ कितनी है 10 सेंटीमीटर। तो आपको पूछा ही जा रहा है focal length of a convex mirror is 10 centimeter, image of an object placed at 20 centimeter is also at 20 centimeter. ऐसा कुछ नहीं इसमें, यहां जितनी इमेज बनेगी, जैसे आपने देखा इसको, तो चलो एक बार फिर देखते हैं इसको क्वेश्चन को। आप देखें इसमें ये हमारे पास है कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है, और इसकी दे रखी है फोकस लेंथ 10 सेंटीमीटर। तो इमेज आप इसकी पढ़ते हैं पूरी, आप रखें ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पे और उसको पास लेके आएँगे। जब इसको पास लेके आएँगे तो इमेज बनेगी, सारी इमेज कहाँ बनेगी, इसके ठीक पीछे बनेगी, और कहाँ एफ और पोल के बीच बनती है, और इमेज ऐसे पास आती है, सारी इमेज पीछे है, छोटी इमेज है। तो क्या करा है, ये करा कि 20 सेंटीमीटर की डिस्टेंस से बनता है इमेज, 20 सेंटीमीटर अगर रखा ऑब्जेक्ट तो 20 पे बनेगा नहीं जी, ये पीछे बनेगा, यहाँ डिस्टेंस बराबर नहीं है यहाँ पर। और 10 सेंटीमीटर रखी वस्तु का इमेज इन्फिनिटी पे नो, 10 पे रखोगे तो इमेज तो यहीं इसके पीस पीछे पीछे बनी हुई है। ये कॉनकेव मिरर नहीं है, कॉन्वेक्स मिरर है। इमेज सारी कहाँ बनती है, इसके एफ और पोल के बीच बनती है सारी। ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट को पास लेके आओगे इमेज यहाँ बनेगी सारी। तो दोनों ही गलत हैं। तो ये है समभारिक नाभिक आइसोबार्स। आइसोबार में क्या होता है, ए सेम होता है और जेड और एन कैसे होते हैं, डिफरेंट। रेडियो एक्टिव दे रखा है अपने को सबस्टांस और उसकी हाफ लाइफ कितनी है 140। तो कह रहा है कि 16 ग्राम में से 15 ग्राम डीके हो जाए तो बचा कितना 1 ग्राम, 16 से बचा कितना 1, तो 16 का हाफ कितना 8, इसका हाफ कितना 4, इसका हाफ कितना 2, 2 का कितना 1, तो एक हाफ लाइफ, दो हाफ लाइफ, तीन और चार हाफ लाइफ। तो इसको कर दो मल्टीप्लाई कितना 140 इंटू फोर, तो अट्ठाईस, अट्ठाईस छप्पन, पाँच सौ साठ डेज का हो जाएगा। अच्छा जी, कौन सा स्टेटमेंट सही कौन सा गलत है उसको सिलेक्ट करना है। सही कथन आपको सिलेक्ट करने हैं। तो कह रहा है all radioactive element decay exponentially with time, ठीक है। Half life time of radioactive element is time required to one half of the radioactive atoms to disintegrate, ठीक है। हाफ लाइफ में 50% डीके होते हैं, 50 एक्टिव रहते हैं। Age of the earth can be determined by the radioactive dating, बिल्कुल वहां यूरेनियम से बनता है लेड, उससे अपन फाइंड करते हैं। Half life time of radioactive element is 50% of its average life, no 50% नहीं होता है। कह रहा है कि रेडियो तत्व का अर्धायु उसकी औसत आयु का 50%, ना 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 ना, गलत गलत गलत, तो ये गलत है, बाकी सब सही है। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। नेक्स्ट, यहां पूछा है कि ऐसा कोई अगर न्यूक्लियर फ्यूजन हो रहा है तो जब भी कोई न्यूक्लियर रिएक्शन है सेल्फ स्पॉन्टेनियस होती है या अपन करवाते हैं तो फाइनली अपन ये देखते हैं कि जो इसका ये प्रोडक्ट है ये आपका रिएक्टेंट है, तो इनका जो मास डिफेक्ट होता है डेल्टा एम, उससे हमेशा ये मास कम होता है, मास ज्यादा होता है, तो इसका जो मास होगा वो इन दोनों के मास से हमेशा कम आएगा, less than the mass of. ये पूछा है कि जो टू एच ई फोर और जीरो एन वन, इसका जो मास होगा वो इन दोनों के मास से कम, वन एस टू और वन एस थ्री के मास से कैसा कम आ जाएगा। तो नेक्स्ट पे चलते हैं। या जेड से जेड माइनस टू तो क्या निकल गया, एक अल्फा निकल गया। फिर Z minus two plus Z plus, ये देखो Z minus two Z minus one, and Z बड़ा है, एक से बड़ा है, तो बड़ा किससे, बीटा माइनस से, पहले है अल्फा से, और यहाँ नो चेंज तो गामा, अल्फा बीटा और गामा। अच्छा जी, एक प्रिज्म है, उसका दे रखा है प्रिज्म एंगल कितना ए, और इसकी एक सरफेस को अपन ने पॉलिश कर रखा है, और फर्स्ट सरफेस पे एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना टू ए है। वापस लाइट उसी पथ पे आ रही है, तो आपसे पूछा है कि इस प्रिज्म का म्यू कितना है। तो देखो वापस वही पहले क्वेश्चन था उसी तरह का क्वेश्चन है, इसको आपने पॉलिश कर रखा है और आपने लाइट को क्या इंसिडेंट, इसका एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है टू आई टू ए, और प्रिज्म एंगल कितना है इसका ए। लाइट यूं जाकर वापस आएगी, इसके ए होने पर, इसके ए होने पर ये 90 तो ये कितना है 90 माइनस ए, तो ये ए आ गया बस। अब लगा दो यहां से यहां स्नेल का नियम, तो ये तो है म्यू वन, ये कितना है म्यू, इसको फाइंड करना है, तो one, one into sine two A equal to mu into sine A, इसको अपन बदल लेते हैं तो कितना हो जाएगा टू, ये साइन ए और cos A is equal to mu sine A, sine A sine आपका कैंसिल, तो म्यू कितना two cos A, two cos A. Yes sir, Zener diode को प्रकाश डायोड और सोलर डायोड इनको अपन कैसे जोड़ते हैं? जेनर डायोड को जोड़ते हैं रिवर्स में, प्रकाश डायोड जोड़ते हैं अपन फॉरवर्ड में, और ये होता है सोलर में कोई बाइसिंग नहीं होती है, नो बाइस। अच्छा, जेनर डायोड को अपन जब वोल्टेज रेगुलेटर के रूप में काम में लेते हैं तो कैसे उसको जोड़ा जाता है? तो आर एस एक सीरीज रेजिस्टेंस होता है और ये प्लस माइनस, तो ये आपका पी भाग एन भाग रिवर्स बायस में होना चाहिए, तो ये फर्स्ट फर्स्ट वाला आपका सही हो जाएगा। The battery current in the circuit will be, battery current कितनी होगी? ये तीन वोल्ट की बैटरी है, ये आपका प्लस है माइनस है, ये प्लस माइनस है, पी भाग ये तो फॉरवर्ड बायस में है, करंट फ्लो करेगा, रिवर्स में करंट फ्लो नहीं करेगा, करंट यहां से फ्लो करेगी। तो इसके पाथ में रेजिस्टेंस कितना है थ्री अपॉन थ्री, चालीस और तीस दस कितने है, फॉरवर्ड में है, तो करंट कितनी I equal to होगी आपकी थ्री अपॉन कितना पचास, दो से मल्टीप्लाई दो से अपन डिवाइड करें कितना हुआ six upon hundred, six upon hundred, या वैसे ही अपनी क्वेश्चन इसी प्रकार का था तो क्या है तीन बटा पचास, इसका आंसर आपका हो जाएगा। यहाँ दो वेव आपने सुपर इंपोज कर दिए हैं, फोर साइन और three sine omega T, angle कितना नाइन्टी डिग्री का, फोर, तो फोर और थ्री नाइन्टी पे है, तो इसका एम्पलीट्यूड कितना हो जाएगा, फोर का स्क्वायर सोलह तीन नौ, तो इसका रूट कितना हुआ, यानी वाई जो इसका ए आर जो होगा, ए आर ये फोर का स्क्वायर प्लस थ्री स्क्वायर का रूट यानी कितना फाइव।
नेक्स्ट, दो अपने पास पोलराइजिंग सीट है, दोनों आपस में पैरेलल हैं, तो जो निकलता लाइट है वो मैक्सिमम उसकी तरह की इंटेंसिटी किसी एक सीट को किस एंगल पे अपन घुमाएं जिससे कि निगेटिव जो निर्गत तीव्रता आरंभिक कितनी आधी हो जाए। क्वेश्चन को फिर देखिए, दो पोलराइजिंग सीट है, have their polarizing direction parallel to each other so that intensity of transmitted light is maximum. दो पोलराइजिंग सीट है इस तरह की और उस पे लाइट हमने कर दी इंसिडेंट, तो मान लो यहां आपने इंटेंसिटी आई नोट डाल दी तो इससे निकल गया आई नोट बाई टू, पर कह रहा है कि जो इंटेंसिटी निकल रही वो कैसी है, मैक्सिमम है, तो दोनों आपस में पैरेलल हैं, दोनों आपस में पैरेलल हैं। अब कह रहा है कि हम एक को घुमा दें जिससे इंटेंसिटी जो है ना one half of the initial value जो थी उसकी आधी रह जाए। अभी इसकी कितनी निकली थी, आई नोट बाई निकल रही थी आउटपुट, घुमाने पर इसकी आधी रह जाए यानी आई नोट बाई फोर रह जाए, तो कब रहेगी, तो मान लो I dash equal to I naught by two पहले से थी और ये कर दें हम कोस स्क्वायर थीटा, और ये कितनी रह जाए I naught by four, I naught बढ़ा दो, ये हो गया टू, यानी cos square theta equal to one by two, तो कोस थीटा हमारे पास कितना वन बाई रूट टू, तो थीटा कितना हुआ पैंतालीस डिग्री या एक सौ पैंतीस डिग्री, पैंतालीस या एक सौ पैंतीस अगर ये होगा तो इंटेंसिटी पहले की हाफ हो जाएगी। ठीक है, यानी क्वेश्चन था I naught, I naught by two, ये पहले पैरेलल कंडीशन थी। अब करा कि इसको एक को घुमाएं अपन, घुमाएं कितना जिससे कि जो लाइट निकल रही है उसकी इंटेंसिटी जो पहले निकल रही थी उसकी भी हाफ रह जाए, तो पहले कितनी थी आई नोट बाई टू, अब कितनी उसकी हाफ आई नोट बाई फोर। ठीक है, तो समाप्त करते हैं। ओके, थैंक यू, जय CLC.